Hello aspirants, welcome you all to KarmVeer ICS. आज हम लोग moderhistory का लेक्चर नंबर 33 करने जा रहे हैं, जो कि बेस्ड है Indian National Congress पे। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को प्रीवियस लेक्चर पसंद आया होगा और इस लेक्चर को भी आप लोग इंजॉय करेंगे और अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, which of the following session of the Indian National Congress was presided over by C. Vijay Raghav Chariar? भारतीय राष्ट्रीय Congress के निम्नलिखित में से किस सत्र की अध्यक्षता सी विजय राघव चेरियार ने की थी? आपके ऑप्शंस हैं A Lucknow session 1916, B Nagpur session 1920, C Gaya session 1922, D none of the above. इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी नागपुर सेशन 1920 को सर किसने इसको प्रिसाइड किया था? सी विजय राघव चेरियार ने। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा option B Nagpur session 1920। B is the right answer. Next question, question number 2, in which one of the following session Congress declared its policy towards the Indian state for the first time? निम्नलिखित में से किस सत्र में Congress ने पहली बार भारतीय राज्यों के प्रति अपनी नीति घोषित की थी? आपके ऑप्शन हैं A Nagpur session, B Gaya session, C Calcutta session, D Lucknow session. तो इसका आंसर हो जाएगा option A Nagpur session. Nagpur session में ही Congress ने डिक्लेयर किया था कि वो अब प्रिंसली जो अपनी पॉलिसीज हैं वो इंडियन स्टेट के लिए भी बनाएंगे या फॉर्म करेंगे। इसका आंसर हो जाएगा option A. Next question, question number 3, who was the president of Gaya session of the Indian National Congress held in 1922? 1922 में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय Congress के गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? आपके ऑप्शन हैं A Chittaranjan Das, B S N Banerjee, C doctor Rajendra Prasad, D Hakim Ajmal Khan. तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चितरंजन दास। और गया सेशन कब हुआ था? 1922 में। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। A is the right answer.
Next question, question number 4. Given below is a list of person who become president of Indian National Congress. Arrange them in chronological order. Select your answer using the code given below. First, Mahatma Gandhi. Second, Jawaharlal Nehru. Third, Vallabhbhai Patel. Fourth, Shrimati Sarojini Naidu. नीचे उन व्यक्तियों की सूची दी गई है जो भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष बने। फिर कालानुक्रम क्रम में व्यवस्थित करें। सूची के नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके अपने उत्तर का आपको चुनाव करना है। पहला महात्मा गांधी, दूसरा जवाहरलाल नेहरू, तीसरा वल्लभ भाई पटेल, चौथा श्रीमती सरोजनी नायडू। जो महात्मा गांधी थे उन्होंने कब प्रिसाइड किया था? 1924 के बेलगाम सेशन में। सरोजनी नायडू ने कब प्रिसाइड किया था? 1925 का सेशन जो हुआ था कानपुर में, वहां पर सरोजनी नायडू ने प्रिसाइड किया था। इसके बाद जवाहरलाल नेहरू ने कब प्रिसाइड किया था? उनका लाहौर सेशन हुआ था 1929 में, ठीक है, लाहौर सेशन 1929 में, ठीक है। और उसके बाद से वल्लभ भाई पटेल ने कब सेशन को किया था? कराची सेशन 1931 में। तो अगर इसको हम क्रोनोलॉजिकली लिखें तो पहला सबसे पहले कौन से आएंगे? सबसे पहले महात्मा गांधी, फिर वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, महात्मा गांधी, उसके बाद से सरोजनी नायडू फोर्थ नंबर, फिर जवाहरलाल नेहरू सेकंड और फिर वल्लभ भाई पटेल। तो 1423 ऑप्शन देखिए 1423 किस में है? सी में है, तो C is the right answer. Next question, question number 5. Mahatma Gandhi presided over only in one session of the Indian National Congress in 1924. Where was the session held? Mahatma Gandhi ने 1924 में भारतीय राष्ट्रीय Congress के केवल एक सत्र की अध्यक्षता की थी। यह सत्र कहाँ आयोजित किया गया था? आपके ऑप्शन हैं A Gaya, B Amritsar, C Belgaum, D Kanpur. तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बेलगाम 1924 में। C is the right answer. Next question.
Question number six, the only session of the Indian National Congress presided over by Mahatma Gandhi was. Mahatma Gandhi की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय Congress का एकमात्र अधिवेशन था। आपके ऑप्शंस हैं A Allahabad session 1921, B Gaya session 1922, C Belgaum session 1924, D Karachi session 1930। तो छठे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option C Belgaum session 1924। Next question, question number seven, match list one with list second and select the correct answer from the code given below. अब लिस्ट वन में एक तरफ प्रेसिडेंट लिखा हुआ है और दूसरी तरफ पर प्लेसेस लिखा हुआ है। फर्स्ट नंबर पे अबुल कलाम आजाद, सरोजनी नायडू, मोतीलाल नेहरू और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दूसरी तरफ है अमृतसर 1919, बॉम्बे 1934, कानपुर 1925 और चौथा रामगढ़ 1940। अब आपको इनका मिलान करना है। देखिए मोतीलाल नेहरू ने कौन सा सेशन प्रिसाइड किया था? 1919 का अमृतसर का सेशन। सरोजनी नायडू ने 1925 में कानपुर के सेशन को प्रिसाइड किया था। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने 1934 में बॉम्बे सेशन को प्रिसाइड किया था और अबुल कलाम जी ने 1940 के रामगढ़ सेशन को प्रिसाइड किया था। तो अगर हम इसका मिलान करते हैं तो फर्स्ट का डी, सेकंड का थर्ड, तीसरे का फर्स्ट और डी का two, four three one two. Four three one two किस में है? ऑप्शन डी में है। तो D is the right answer. Next question, question number eight, in which of the following session of Indian National Congress Jawaharlal Nehru spoke of socialism as the key to the solution of India's problem? भारतीय राष्ट्रीय Congress के निम्नलिखित में से किस सत्र में जवाहरलाल नेहरू ने समाजवाद को भारत की समस्याओं के समाधान की कुंजी बताई थी? आपके ऑप्शंस हैं A Lahore, B Lucknow, C Allahabad, D Ramgarh. आठवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B Lucknow. B is the right answer. Next question, question number nine, the Haripura session of Indian National Congress 1938 was presided over by.
भारतीय राष्ट्रीय Congress के हरिपुरा अधिवेशन 1938 की अध्यक्षता किसने की थी? आपके ऑप्शंस हैं A Abul Kalam Azad, B J B Kripalani, C Rajendra Prasad, D Subhash Chandra Bose. इसका आंसर हो जाएगा option D Subhash Chandra Bose. Next question, question number ten, who was elected as the president of the Indian National Congress for the year 1938? वर्ष 1938 के लिए भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया था? आपके ऑप्शंस हैं A Jawaharlal Nehru, B Subhash Chandra Bose, C Abul Kalam Azad, D Vallabh Bhai Patel. दसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B Subhash Chandra Bose. Next question, match list one with list second and select the correct answer from the code given below. अब एक तरफ किन किन लोगों ने प्रिसाइड किया था और दूसरी तरफ लोकेशन है, आपको उसका मिलान करना है। Doctor M A Ansari, B Purushottam Das Tandon, C Sarojini Naidu, D Subhash Chandra Bose. दूसरी तरफ है हरिपुरा, दूसरा कानपुर, तीसरा मद्रास, चौथा नासिक। तो अब इसका मिलान करते हैं। तो पहले का जो एम ए अंसारी थे उन्होंने कहाँ पे सेशन को प्रिसाइड किया था? इसका आंसर हो जाएगा मद्रास सेशन, ठीक है, 1927 में। उसके बाद से पुरुषोत्तम दास टंडन, इन्होंने कौन सा सेशन प्रिसाइड किया था? इन्होंने किया था नासिक का, ठीक है। नेक्स्ट है सरोजनी नायडू, इन्होंने कौन सा सेशन किया था? इन्होंने कानपुर का सेशन किया था। उसके बाद से है सुभाष चंद्र बोस, इसका हो जाएगा ऑप्शन ए हरिपुरा सेशन 1938 में। तो ए का थर्ड, बी का फोर, सी का टू और डी का one, three four two one, three four two one किस में है? ऑप्शन सी में है, तो C is the right answer. Next question, question number twelve, who among the following was the president of Indian National Congress continuously for six year? निम्नलिखित में से कौन लगातार छह वर्षों तक भारतीय राष्ट्रीय Congress का अध्यक्ष रहा? आपके ऑप्शंस हैं A Jawaharlal Nehru, B Abul Kalam Azad, C G K Gokhale, D Dadabhai Naoroji. तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B Abul Kalam Azad. B is the right answer.
Next question, question number 13, President of Indian National Congress at the time of independence was. स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय Congress के अध्यक्ष थे। आपके ऑप्शंस हैं A Mahatma Gandhi, B Jawaharlal Nehru, C J B Kripalani, D doctor Rajendra Prasad. तो इसका आंसर हो जाएगा option C J B Kripalani. Next question, question number 14, on which occasion was Jana Gana Mana first sung? Jana Gana Mana पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? आपके ऑप्शंस हैं A 1896 session of INC, B 1905 session of INC, C 1911 session of INC, D 1919 session of INC. तो इसका आंसर हो जाएगा option C 1911 session of INC. 1911 का जो सेशन हुआ था वहां पर जनगण मन को गाया गया था। C is the right answer. Next question, question number 15, the last session of Indian National Congress attended by Bal Gangadhar Tilak was. भारतीय राष्ट्रीय Congress के अंतिम सत्र में बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था। आपके ऑप्शन हैं A Calcutta session 1906, B Surat session 1907, C Calcutta session 1917, D Amritsar session 1919। तो पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option D Amritsar session 1919। D is the right answer. Next question, question number 16, the protest method of moderate leaders of the Congress was. Congress के उदारवादी नेताओं का विरोध का तरीका था। आपके ऑप्शन हैं A non cooperation, B constitutional agitation, C passive resistance, D civil disobedience. तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन, संवैधानिक आंदोलन। B is the right answer.
Next question, question number 17, which one of the following movements has contributed to a split in the Indian National Congress resulting in the emergence of moderates and extremists? निम्नलिखित में से किस आंदोलन ने भारतीय राष्ट्रीय Congress में विभाजन में योगदान दिया जिसके परिणाम स्वरूप उदारवादी और चरमपंथी का उदय हुआ? आपके ऑप्शन हैं A Swadeshi movement, B Quit India movement, C non cooperation movement, D civil disobedience movement. सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option A Swadeshi movement. Next question, question number 18, most of the moderate leader hailed from. अधिकांश उदारवादी नेता कहाँ से थे? आपके ऑप्शन हैं A rural areas, B urban areas, C both rural and urban areas, D Punjab. इसका आंसर हो जाएगा option B urban area. Next question, question number 19, who of the following continuously from 1904 onward emphasized on the grant of self rule to India? निम्नलिखित में से किसने 1904 से लगातार भारत को स्वशासन देने पर जोर दिया? आपके ऑप्शन हैं A S N Banerjee, B Aurobindo Ghosh, C Firoz Shah Mehta, D Dadabhai Naoroji. उन्नीसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option D Dadabhai Naoroji. D is the right answer. Next question, question number 20, which one of the following was not an extremist? निम्नलिखित में से कौन उग्रवादी नहीं था? आपके ऑप्शन हैं A Bal Gangadhar Tilak, B Madan Lal, C Udham Singh, D G K Gokhale. तो इसका आंसर हो जाएगा option D Gopal Krishna Gokhale. D is the right answer. Next question, question number 21, who among the following was not an outstanding leader of extreme nationalism? निम्नलिखित में से कौन उग्र राष्ट्रवाद का उत्कृष्ट नेता नहीं था? आपके ऑप्शन हैं A Gopal Krishna Gokhale, B Bipin Chandra Pal, C Lokmanya Tilak, D Lala Lajpat Rai. इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option A Gopal Krishna Gokhale.
Next question, question number 22, who establish the Servant of India Society? Servant of India Society की स्थापना किसने की? आपके ऑप्शन हैं A Lala Lajpat Rai, B Bipin Chandra Pal, C Gopal Krishna Gokhale, D Bhagat Singh, E none of the above, more than one of the above. तो 22वें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option C Gopal Krishna Gokhale. C is the right answer. Next question, question number 23, who among the following was not an extremist nationalist leader? निम्नलिखित में से कौन उग्रवादी राष्ट्रवादी नेता नहीं था? आपके ऑप्शन हैं A Bipin Chandra Pal, B B G Tilak, C Lala Lajpat Rai, D G K Gokhale. इसका आंसर हो जाएगा option D G K Gokhale. Next question, question number 24, who accused Indian National Congress of practicing politics of prayer, petition and protest? भारतीय राष्ट्रीय Congress पर प्रार्थना, याचिका और विरोध की राजनीति का आरोप किसने लगाया था? आपके ऑप्शन हैं A Lala Hardayal, B Bal Gangadhar Tilak, C Subhash Chandra Bose, D Sardar Bhagat Singh. इसका आंसर हो जाएगा option B Bal Gangadhar Tilak. B is the right answer. Next question, question number 25, who accused Indian National Congress of practicing politics of pray and petition and protest? किसने भारतीय राष्ट्रीय Congress पर प्रार्थना, याचिका और विरोध की राजनीति करने का आरोप लगाया? आपके ऑप्शन हैं A B G Tilak, B M A Jinnah, C S C Bose, D Annie Besant. इसका आंसर हो जाएगा option A Bal Gangadhar Tilak. A is the right answer. तो आज हमने सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल KarmVeer IAS को। Thank you, thank you for watching.